गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Prime teams में एक बार फिर। आ, आज के दिन एक ही मैच है। देखो आज ना टीएनपीएल के मैच है, India की सीरीज़ भी कल ख़त्म हो गई, ठीक है। तो आज के दिन एक ही अच्छा मैच है जिसमें इन्वेस्ट करने लायक मुझे लगा और उसका वीडियो लेके मैं आपके लिए आ चुका हूँ। इनकेस आप चैनल पर नए हो तो मेक श्योर कि आप चैनल सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन प्रेस कर दो। ऐसे ही इंटरेस्टिंग मैचेस की वीडियो आपके लिए आती रहती है और वीडियो कितना इंपॉर्टेंट है वो आपको साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड वुमेंस के बीच जो टेस्ट चल रहा है उसमें पता चल गया और बहुत सारे ऐसे मैचेस हैं, ठीक है। अच्छा, कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल के लिंक है, लिंक पे आपको फाइनल टीम मिलेगी। अभी जो मेरी टीम है वो टॉस बेस नहीं है, मतलब मैं आपको बता दूंगा कि दोनों सिनेरियोज़ में क्या करना है, लेकिन अभी जो फाइनल टीम है वो आ, उसमें एक दो प्लेयर्स पे डाउट रहेगा कि टॉस के बाद उन्हें चेंज करना पड़ सकता है। वो अच्छे प्लेयर्स रहेंगे तो भी हमें टॉस को देखते हुए उन्हें अपनी टीम में लेना है या नहीं लेना है वो डिसाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक है, लिंक पे टैप करो, फटाफट आ जाओ, यहाँ पे आपको फाइनल टीम्स वगैरह मिल रही है, ठीक है। ये चीज़ कर लो। अब कल का जब आप मैच देखोगे सैमसन को वाइस कैप्टनसी मैंने आपको बोला था कि सैमसन को दे दो, लेकिन मैंने बाद में कैप्टनसी दे दी थी सैमसन को, क्योंकि एक मिनट एक्स्ट्रा डेडलाइन मिलता है 11 चैलेंजेस ऐप पे, इसलिए मेरे पॉइंट जो है आपको आपके पॉइंट से थोड़े से ज़्यादा दिखेंगे। और जब 11 चैलेंजेस पे आप खेलते हो तो भाई बिल्कुल ही कम कंपटीशन है, पॉइंट्स डिफरेंस आप देख सकते हो इस वाली लीग में, चाहे इस लीग में देखो चाहे इस लीग में देखो, हर लीग में दो सौ दो सौ पॉइंट्स या फिर डेढ़ सौ डेढ़ सौ पॉइंट्स का आपको पॉइंट्स डिफरेंस जो है देखने को मिल जाएगा। 11 चैलेंजेस ऐप के लिंक कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में है। एंट्री फीस आपकी कम लगती है, एक मिनट आपको एक्स्ट्रा डेडलाइन मिलता है क्रिकेट के मैचेस में, दो मिनट आपको कबड्डी के मैचेस में। तो बहुत अच्छा ऐप है, मेरा मेजर इन्वेस्टमेंट यही हो रहा है, आप देख ही रहे हो, ठीक है। तो ये चीज़, दो चीज़ जो आपको बतानी थी वो बता दी। वापस आते हैं मैच की तरफ। तो कैसल लाइट सीरीज़ 2000, भाई ये क्या 2022 की जगह ये क्या <laughs> 2022 कैसल लाइट सीरीज़ स्टार्ट हो रही है आज से। इसमें तीन टीमें पार्टिसिपेट करी है, नमीबिया, जर्सी और यूएसए, ठीक है। तो इन तीनों टीमों के बीच में ये सीरीज़ होगी। जो इस सीरीज़ का मैच नंबर वन है वो खेला जाएगा नमीबिया और जर्सी के बीच उनतीस जून यानी आज ही के दिन दोपहर के डेढ़ बजे मैच स्टार्ट होगा। यूनाइटेड स्पोर्ट्स ग्राउंड नमीबिया में ये मैच है। नमीबिया की अगर वेदर की बात करूँ तो 18 डिग्री सेल्सियस क्लियर वेदर रहने वाला है आज के दिन। यूनाइटेड स्पोर्ट ग्राउंड के अगर रिसेंट मैचेस की मैं बात करता हूँ, टी ट्वेंटी मैचेस की, तो यहाँ पे आप देखोगे 185 का स्कोर बना, नमीबिया खेल रही थी युगांडा के अगेंस्ट, हरा दिया। नमीबिया खेल रही थी युगांडा के अगेंस्ट, युगांडा ने 177 का स्कोर इस बार चेस कर लिया, 194, 174, यानी कि अच्छा बैटिंग ग्राउंड है। आप यहाँ पे 170 से 180 का एवरेज स्कोर मान सकते हो फर्स्ट इनिंग में। यहाँ पे दोनों ही टीमें तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ जर्सी की टीम भी ठीक ठाक खेलती है, हांगकॉन्ग वगैरह को हरा के आ रही है, तो उतने भी अंडररेटेड नहीं है जर्सी नमीबिया के सामने। लेकिन हाँ नमीबिया में कुछ अच्छे प्लेयर्स है, बड़े प्लेयर्स हैं। और नमीबिया तो खैर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लीग स्टेजेस तक पहुंची थी, जहां वो बड़ी बड़ी टीम से खेल रही थी इन सारी टीमों को हरा के। तो नमीबिया थोड़ी सी बेटर साइड हमें आ, इस मैच में भी देखने को मिल सकती है। अब जो नमीबिया का स्क्वाड है वो भाई सोलह सत्रह मेंबर का स्क्वाड अनाउंस किया, उसमें जो बड़े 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 प्लेयर्स हैं उसमें जे जे स्मिथ है, जेन फ्राइलिंग, एराजमस, डेविड वीजे भैया, निकोल लोफ्टी ईटन, क्रेग विलियम्स, इसमें स्टेफन बार्ट की वापसी हुई टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद। तो ये छः सात प्लेयर है जिनको आपको ध्यान रखना है, अपनी टीम में ज़रूर पिक करना है, ठीक है। अब इनकी जो प्लेइंग इलेवन हो सकती है वो मैं आपको बता देता हूँ। क्रेग विलियम्स और स्टीफन बार्ड आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे, one down Jane Nicol Loftie Eaton, उसके बाद Gerhard Erasmus, David Wiese, J J Smit, Jane Frylinck, Zane Green जो इनके विकेट कीपर है। अब इनके साथ क्या सीन है वो मैं आपको आगे बताता हूँ। रूबल ट्रम्पलमैन को सभी जानते हो, लेफ्ट आर्म मीडियम और बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं। Ben Shikongo right arm medium pace bowler. अब लुंगा मेनी या फिर पिकिया फ्रांस में से किसी एक को पिक करना पड़ेगा। लुंगा मेनी अगर लोगे तो ये left arm medium fast bowler है और पिकिया फ्रांस एक ऑफ स्पिनर जो अजीब से एक्शन के साथ बॉल डालते हैं, ठीक है, ये चीज़। अब जेन ग्रीन का मैं, मैं क्या बता रहा था कि या तो लोफ्टी ईटन खिलाएंगे या तो जेन ग्रीन खिलाएंगे, दोनों में से किसी एक को खिलाएंगे और वही तीन नंबर पर बैटिंग करेगा जो भी खेलेगा, और फिर टीम जो है कि एक्स्ट्रा बॉलर के साथ जाएगी। हो सकता है कि लुंगा मैनी और पिकिया फ्रांस दोनों खेल लें, ठीक है। हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। तीनों ऑलराउंडर डेविड वीजे, जे जे स्मिथ, जेन फ्राइलिंक, दो हमें बैट्समैन चाहिए, क्रेग विलियम्स, ग्रहाड एराजमस, ये दो मेरे बैट्समैन रहेंगे। ये मेरे पांच प्लेयर कंफर्म है, छठा मेरा प्लेयर रूबल ट्रम्पलमैन। ये मेरे छः कोर प्लेयर्स हैं नमीबिया की तरफ से। अब नमीबिया अगर पहले बैटिंग करती है तो मैं स्टीफन बार्ट की तरफ जाऊंगा, मेरा सातवां प्लेयर। अगर नमीबिया पहले बॉलिंग करती है तो मैं लुंगा मैनी की तरफ जाऊंगा, मेरा सातवां प्लेयर। लुंगा मैनी रिस्की होंगे, शिकोंगो रिस्की होंगे, लेकिन फिर भी मैं रिस्क लेना प्रेफर करूंगा, ठीक है। आगे चलते हैं जर्सी के स्क्वाड की तरफ। तो जर्सी का स्क्वाड ये है, आप पॉज करके देख सकते हो सारे प्लेयर्स। मैं सीधा आपको प्लेइंग इलेवन पे लेके आता हूँ। हैरिसन कार्लियन ये इनके ओपनर है और अपनी टीम के सेकंड बेस्ट बैट्समैन मैं इन्हें मानता हूँ। हालांकि ये रन निक ग्रीनवुड से ज़्यादा बनाते हैं, लेकिन टेक्निक वाइज अगर आप देखोगे तो ग्रीनवुड हैरिसन से ऊपर है। निक ग्रीनवुड और हैरिसन कार्लियन दोनों ओपन करते हैं अपनी टीम के लिए। कार्लियन बैटिंग करते हैं, राइट हैंडेड बैटिंग, और ऑफ स्पिन भी डाल देते हैं चार से पाँच ओवर। ओडीआई मैचेस में देखा था, टी ट्वेंटी में हो सकता है कि दो ओवर आपको डालते हुए कार्लियन दिख जाए। फिर आते हैं जॉश लॉर्सन, इनके one down batsman, recently perform नहीं किया, लेकिन पिछले ओडीआई जो इनकी सी डब्ल्यू सी लीग चल रही थी वहाँ पे एक हंड्रेड बना के आ रहे हैं। जूलियस सुमरा नई बॉल से बॉल डालते हैं, प्लस आपको पिंच हिटिंग करके देते हैं। टी ट्वेंटी में चार नंबर पे बैटिंग करने आते हैं, ठीक है। आपके बहुत तगड़े ग्रैंड लीग की कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के पिक हैं। जॉन्टी जेनर ये आपके pinch hitter, Dominic Blampied leg spin डालते हैं और पिंच हिटिंग कर सकते हैं। बेंजामिन वार्ड है। फिर जेक ड्यूनफोर्ड जो इनके विकेट कीपर है, बैटिंग इनको ऊपर करवाते नहीं है। एंथनी के Hawkins right arm medium pacer, Charles Pritchard जो इनके कैप्टन है वो भी राइट आर्म मीडियम पेसर। फिर आते हैं एलियोट माइल्स जो इनके लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं, ठीक है। देखोगे तो इनके पास तीन स्पिनर, एक लेग स्पिनर ब्लैम्पियार्ड, एक left arm spinner Elliot Miles, एक ऑफ स्पिनर हैरिसन कार्लियन, और इनके पास तीन मीडियम पेसर है, चार्ल्स प्रिचार्ड, एंथनी हॉकिंस और जूलियस सुमेर। तो ये छः बॉलर्स हैं जो जर्सी की टीम में है। बैटिंग से मैंने आपको बता दिया, निक ग्रीनवुड ही एक ऐसे बैट्समैन है जो मुझे लगता है ठीक ठाक कर सकते हैं अपनी टीम के लिए। इस तरह से जो मेरे चार कोर प्लेयर्स रहेंगे उसमें जूलियस हैं, कार्लियन है, निक ग्रीनवुड है तीन। अब जो मेरा चौथा प्लेयर होगा, अगर बैटिंग फर्स्ट करती है जर्सी की टीम तो आ, मेरी टीम में होंगे डोमिनिक ब्लैम्पिट। अगर पहले बॉल डालती है तो फिर मैं जो इनके कैप्टन है चार्ल्स प्रिचार्ड, इनकी तरफ जाऊंगा। नमीबिया स्पिन अच्छी खेलती है, इस वजह से मैं एलियट माइल्स को जो है थोड़ा सा नेगलेक्ट कर रहा हूँ। अगर आपको लगता है कि लेफ्ट आर्म स्पिनर है, देखो लेफ्ट आर्म स्पिनर के पास हमेशा एडवांटेज होता है, अगर आपको लगता है विकेट ले सकते हैं तो आप एलियट माइल्स की तरफ जाना। मैं चार्ल्स प्रिचार्ड की तरफ जाऊँगा, डेथ में बॉल डालेंगे, हो सकता है कि एक दो विकेट ये ले लें, ठीक है। अगर पहले बॉल डालेगी तो एक कार्लियन, दूसरे ग्रीनवुड, तीसरे जूलियस समर और चौथे प्रिचार्ड। अगर पहले बैटिंग करेगी तो प्रिचार्ड की जगह ब्लैम्पियर्ड। बस इतने से मेरे चेंजेस रहेंगे, ठीक है। तो ये थी दोनों ही टीम के स्क्वाड और उनकी प्लेइंग इलेवन की बात। वेन्यू के रिकॉर्ड मैंने आपको बता दिया, अच्छा बैटिंग ग्राउंड है, नमीबिया पहले बैटिंग करेगी तो 170, 180, 190 तक आप स्कोर देख सकते हो। जर्सी पहले बैटिंग करेगी तो 150 से 160। अब जो मेरी स्मॉल लीग की टीम बन रही है वो तो मैंने आपको ऐसे भी बताई दी कि कौन से सात प्लेयर लेने। देखो यहाँ से Zane Green, Gerhard Erasmus, Craig Williams, allrounder section में आओगे तो वो तीनों ऑलराउंडर, डेविड वीजे, जे जे स्मिथ, जैन फ्राइलिंग। बॉलिंग सेक्शन से रूबल ट्रम्पलमैन, ये मेरे चार प्लेयर्स हैं, ठीक। आ, उसके बाद जो तीन प्लेयर्स मैंने आपको इधर से बताए थे, इसमें आप यहाँ से जो चौथा ऑलराउंडर है हैरिसन कार्लियन, आप जूलियस समर नहीं ले पाओगे, हालांकि बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन अपन पांच ऑलराउंडर पिक नहीं कर सकते हैं। कैलियन को मुझे नहीं पता लोगों ने क्यों नहीं लिया, लास्ट दो मैचेस में लगातार रन बना रहे हैं और ऑफ स्पिन भी डालते हैं, ठीक है। तो अभी अपन क्या करते हैं, जैन फ्राइलिंग को ड्रॉप कर देते हैं, समर ले लेते हैं और एक एक्स्ट्रा बॉलर अपन यहाँ से पिक कर लेते हैं, बेन शिकोंगो या फिर लुंगा मैनी जो भी खेलेगा, ठीक है। तो अपने चार ओवर जो हमें फ्राइलिंग दे रहे थे वो हम किसी और बॉलर से कवर कर लेंगे, ये चीज़ हो जाएगी। और जो मैं यहाँ से बॉलर लेने वाला हूँ Elliot Miles left arm spinner, क्योंकि प्रिचार्ड भी हमें ऑलराउंडर सेक्शन में दिए तो वो हम ले नहीं पाएंगे। दूसरे यहाँ से जो एक बैट्समैन हमें लेना है वो निक ग्रीनवुड। तो यह है मेरी स्मॉल लीग की टीम, ठीक है। अभी के हिसाब से टॉस के बाद जो भी चेंजेस हैं लगेंगे मैं आपको बता दूंगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करूँ तो डेविड वीजे मेरे कैप्टन होंगे, वाइस कैप्टनसी मेरी रूबल ट्रम्पलमैन को जाएगी अगर पहले नमीबिया बॉल डालती है, अगर नमीबिया पहले बैटिंग करती है तो मेरी वाइस कैप्टनसी जो है यहाँ से गरहार्ड एराजमस को चली जाएगी, ठीक है। ये दोनों रहेंगे मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन दोनों ही सिनेरियो में। तो यह है अभी के लिए स्मॉल लीग की टीम। प्रीव्यू आपके सामने सेव करके रख लो, 11 Challengers पे ही अपना इन्वेस्टमेंट करना। एक मिनट एक्स्ट्रा डेडलाइन है, अगर टॉस वॉस में डिले होता है तो भी हम अपनी टीम जो है एक मिनट लेट एडिट कर सकते हैं। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करके जाना ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। मैं मिलूंगा आपके साथ किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.